तो हेलो गाइस, this आपका एक बार और स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल RR FilmiMedia में। तो इस Video में हम जज करने वाले हैं इंडियन मूवीज के हाईएस्ट ओपनिंग रिकॉर्ड्स को लेकर। क्या शाहरुख खान की Pathaan Movie ने हाईएस्ट ओपनिंग ली है इंडियन मूवीज में या नहीं, इस Video में हम जानेंगे। तो Video काफी इंटरेस्टिंग बनने वाला है। इस मूवी के अंदर हम बड़ी बड़ी फिल्मों को ही कंपेरिजन करने वाले हैं, बड़ी बड़ी, याद रखना। तो इसीलिए Video में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करेंगे हिंदी नेट कलेक्शन के बारे में कि कौन सी फिल्म ने हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा हिंदी नेट कलेक्शन में फ़र्स्ट डे ओपनिंग ली थी, तो यहाँ पे टॉप वन पे फिल्म जो आती है वो केजीएफ चैप्टर टू थी, वहीं उसके नीचे थी WAR, जहां पे केजीएफ चैप्टर टू ने अपने first day Hindi net collection किया था 53.95 करोड़, यानी कि लगभग 54 करोड़। वहीं ऋतिक रोशन की WAR मूवी ने कलेक्शन किया था लगभग 51.45 करोड़ के आसपास। तो बात करेंगे WAR के बारे में, तो WAR ने अपने पहले दिन India net collection Hindi market में किया था लगभग 55 करोड़। इसमें दो करोड़ उसने कलेक्शन किया था साउथ इंडस्ट्री से, जिसका overall first day India net collection आता था 57 करोड़ रुपए। तो इसी के साथ साथ इंडियन बॉक्स ऑफिस पर हिंदी नेट कलेक्शन के अंदर Pathaan Movie हर मूवी से आगे निकल गई। तो इसी के साथ साथ Pathaan movie Hindi net collection में सबसे ज्यादा ओपनिंग करने वाली फिल्म बन गई। याद रखना, हिंदी नेट कलेक्शन में मैं यहाँ पे RRR, Bahubali 2 जैसी फिल्मों का नाम क्यों नहीं ले रहा हूं, इस Video में आपको जानने को जरूर मिलेगा। यहाँ पे मैंने सिर्फ हिंदी नेट कलेक्शन के बारे में बात किया था, याद रखना first day world wide collection के बारे में बात नहीं किया था, ना कि तमिल और तेलुगु के जो कलेक्शन थे नेट उसके बारे में मैंने अभी तक डिस्कस नहीं किया है। अगर इस बारे में अगर मैं डिस्कस करने जाऊं तो फ़र्स्ट डे अगर नेट कलेक्शन की बात करें ना, तो जो आर आर का जो नेट कलेक्शन था फ़र्स्ट डे वो था 136 करोड़ नेट कलेक्शन। यहां तक तो छोड़ दिए, सिर्फ अपने इंडस्ट्री यानी सिर्फ तेलुगु वर्जन से ही आर आर फिल्म ने 103 यानी कि 100 करोड़ का भी नेट कलेक्शन क्रॉस किया था। याद करना, नेट वाले कलेक्शन की बात कर रहे हैं हम, नेट वाले, ग्रॉस वाले नहीं। ग्रॉस वो होते जैसे कि आप दो सौ रुपये की मूवीज की टिकट्स खरीदोगे, उस दो सौ रुपये के अंदर जो गवर्नमेंट के टैक्स को रिड्यूस कर दिया जाता है ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट वगैरह, तो जो बचा हुआ अमाउंट होता है वो नेट होता है। यानी, यानी कि दो सौ रुपये टिकट्स के अंदर हमारे डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी रुपये नेट कलेक्शन ही सिर्फ गिनती होते हैं। तो मूवी ने अगर इंडियन मूवीज में अगर नेट ओवरऑल बात किया जाए तो यहाँ पे आर आर मूवी ने यहाँ पे फर्स्ट ओपनिंग हाईएस्ट ओपनिंग की है ऑल ओवर इंडिया सभी भाषाओं में। इसके अलावा बात करेंगे first day world wide highest grossing Indian movies के बारे में, तो जहां पे फर्स्ट हाईएस्ट ग्रोसिंग और इंडियन मूवीज के बारे में आपको बताऊंगा तो आपको विश्वास नहीं होगा। यहां पे दो टाइप्स की फिल्मों को इस Video के अंदर मैंने इंक्लूड करने की कोशिश की है, जैसे कि फर्स्ट पार्ट केजीएफ और दूसरा पार्ट KGF 2। यानी कि केजीएफ मूवी ने लोगों का जो इंटरेस्ट है वो बहुत ही हाई कर दिया था, जिसके कारण से फर्स्ट पार्ट की तुलना में सेकेंड पार्ट था उसने बहुत ज़्यादा ओपनिंग ली थी। और वहीं दूसरी तरफ पठान जैसी सिंगल मूवी, यानी कि जिसका सीक्वल नहीं है, वो फर्स्ट मूवी है, फर्स्ट मूवी होने के बावजूद भी किस तरह से ग्रोथ दिखाई, तो वो इस Video में जानेंगे। तो बात करें अगर इंडिया की सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ग्रोसिंग वाली फिल्मों के बारे में, जिसने वर्ल्ड वाइड, याद करना वर्ल्ड वाइड यानी कि इंडिया से लेके ओवरसीज के जो कलेक्शन है सभी को इंक्लूड किया गया है। तो जहां पे थर्ड नंबर पे सबसे हाईएस्ट ग्रोसिंग में आ रही थी फिल्म, वो थी हमारी फिल्म KGF चैप्टर 2। हाँ, थर्ड नंबर पे KGF चैप्टर 2, जिसने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन में रिपोर्ट्स के मुताबिक 159 करोड़ का कलेक्शन किया था अपने फ़र्स्ट डे, याद रखना सिर्फ फ़र्स्ट डे। वहीं दूसरे नंबर पे थे फिल्म बाहुबली 2। देखिए ये भी एक फिल्म सीक्वल है जिसने first day Indian box office पर वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन किया था 217 करोड़ रुपए, यानी कि 217 करोड़ रुपए। तो डिस्टेंस देख रहे हैं KGF चैप्टर 2 और बाहुबली का 217 करोड़। वहीं अब फर्स्ट नंबर पे वो मूवी है जिसका ना कोई सीक्वल था और मूवी पैंडेमिक के बाद तुरंत रिलीज हुई थी, इसके बावजूद में मूवी ने सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक किए थे। मूवी का नाम है RRR, जिस मूवी का first day world wide gross collection था 223, यानी कि 223 करोड़ रुपए, 223 करोड़। यानी KGF 2 से अगर उसको कंपैरिजन करने की भी कोशिश करें तो 70 से 80 करोड़ का डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। अब आ जाते हैं पठान को लेकर। देखिए यार, पठान ने भी बहुत बेहतरीन कलेक्शन किया, जहां पे 2022 में बॉलीवुड की मूवीज का जो हाल रहा है ना, उसके हिसाब से अगर हम पठान मूवी को देखा जाए ना तो पठान बवाल कलेक्शन है, एकदम बवाल। अगर इसके कलेक्शन के बारे में जाना जाए तो देखिए पठान मूवी ने ऑल ओवर इंडिया से सभी भाषाओं में सिर्फ हिंदी नेट कलेक्शन में 55 करोड़, वहीं 2 करोड़ रुपया प्लस तमिल और तेलुगु से, यानी ओवरऑल नेट कलेक्शन किया था फ़र्स्ट डे 57 करोड़ रुपए। वहीं मूवी का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था, पहले दिन का पठान मूवी का पूरा वर्ल्ड वाइड की बात करें तो फ़र्स्ट डे मूवी ने वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन किया था 103 करोड़, यानी पहले ही दिन फिल्म ने 103 करोड़ की कमाई की थी। तो देखिए यार, ये अमाउंट आपको बाहुबली RR से देखने में काफी कम लग रहा होगा, इसके बावजूद भी एक तरफ देखा जाए अगर सिर्फ हिंदी मूवीज को लेके बॉलीवुड के अंदर, तो बॉलीवुड में सबसे ज्यादा ओपनिंग करने वाली, चाहे वर्ल्ड वाइड हो चाहे नेट कलेक्शन हो, सभी से ये फिल्म आगे निकल चुकी है। यानी कि पठान मूवी ने बॉलीवुड के सारे रिकॉर्ड्स को ब्रेक किया है। तो डेफिनेटली आपको हर एक कॉन्सेप्ट इस Video में क्लियर हो गया होगा कि कौन सी मूवी नंबर 1 पे है, कौन सी मूवी नंबर 2 पे है, सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अभी भी अगर वर्ल्ड वाइड करें तो RRR 223 करोड़ के साथ साथ नंबर 1 पे है, वहीं नंबर 2 पे बाहुबली 2 है जो कि 217 करोड़, नंबर 3 पे अभी भी है KGF चैप्टर 2 159 करोड़ रुपए। वहीं नंबर 4, 5, 6 पे भी पठान जैसी मूवीज नहीं आती है, अफसोस की बात है, क्योंकि यहाँ पे Saaho जैसी फिल्म 2.0 जैसी फिल्मों ने जगह को बना के रखा है। तो कहीं ना कहीं नंबर 7 और 8 के आसपास पठान मूवी आती है जिसने 100 करोड़ का क्लब क्रॉस किया था पहले दिन। यानी कि डेफिनेटली यार पठान ने जो बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्मेंस की है शुरुआत के साल के पहले ही दिन, तो वो बॉलीवुड की किस्मत एकदम बदल के ही रखने वाली है। बस यही था मेरा ओवरऑल ओपिनियन। आपकी क्या राय कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी ऑन कर दे यार, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो आपको जल्द से जल्द मिले। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।